सीखने की शुरुआत श्वेतांबरी शर्मा के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्वेतांबरी शर्मा। स्वागत है आपका ऐतिहासिक चरित्रों के जीवन परिचय से जुड़े मेरे चैनल SONE KI CHIDIYA No. 1 में। इस चैनल को शुरू करने का मेरा उद्देश्य इतिहास के प्रसिद्ध चरित्रों के साथ साथ उन गुमनाम चरित्रों को भी आपके सामने लेकर आना था जो इतिहास के पन्नों में कहीं खो गए, चर्चा में नहीं है। दोस्तों, इतिहास से रिलेटेड मेरे यह वीडियोस न केवल स्कूल, कॉलेज और जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए फ़ायदेमंद है, बल्कि हर उम्र के लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियरी हैं, क्योंकि इससे न केवल आपको भारत बल्कि विश्व इतिहास को भी जानने में काफ़ी मदद मिलेगी। दोस्तों, मैंने अपना राज्य एक प्याला शराब और एक प्याले शोरबे के लिए अपनी प्यारी बेगम को बेच दिया है। ये कहना था हमारे आज के चरित्र का, जो कि इतिहास में एक क्रूर और बर्बर शासक के रूप में प्रचलित हैं। यही नहीं, उन्होंने अपने जीवन में अय्याशियों और रंगीनी मिजाजी दुनिया और प्रेम कहानी के लिए वो इतिहास में उनके जीवन पर आधारित कई किस्से और कहानियाँ भी लिखी गई है। यहाँ तक कि मुगले आजम नामक फेमस फिल्म जो कि सुपरहिट रही है, इन्हीं की प्रेम कहानी पर आधारित है। लेकिन साथ में इन्होंने न्याय की एक अनोखी व्यवस्था की शुरुआत की, जिसे कि न्याय के जंजीर के रूप में जाना जाता है। मैं बात कर रही हूँ मुगल बादशाह अकबर के बेटे सलीम के बारे में, जिन्हें ये पूरी दुनिया जहांगीर के नाम से जानती है। दोस्तों, अकबर ने काफ़ी मिन्नतें की, काफ़ी ईश्वर को याद किया और जिसके कारण शेख सलीम चिश्ती के दुआओं और आशीर्वाद से शहजादे सलीम का जन्म हुआ। इसीलिए अकबर ने उनके नाम पर ही अपने बेटे का नाम सलीम रखा। हालांकि सलीम जब राजगद्दी पर बैठे तो उन्होंने नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर की उपाधि धारण की, जिसका अर्थ होता है दुनिया को जीतने वाला। ये काफ़ी रंगीन मिजाजी थे और अपनी शान और शौकत के लिए काफ़ी मशहूर थे। हालांकि इनमें कई बुरी आदतें भी थी, जिसे गद्दी पर बैठने के बाद इन्होंने छोड़ दिया था और अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए काफ़ी प्रयत्न भी किए और अपने साम्राज्य का विस्तार किश्वर, कांगड़ा और बंगाल तक किया। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इनके जीवन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण एवं रोचक घटनाओं के बारे में। ऐसा माना जाता है कि इनका जन्म 31 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में हुआ था। इनके पिता मुगल बादशाह अकबर थे और इनकी माता थी मरियम उज़ ज़मानी, जिन्हें इतिहास में हीर कुंवर या हरकाबाई के नाम से जाना जाता है और हम जिन्हें जोधाबाई के नाम से जानते हैं। इनका पूरा नाम था मिर्जा नूरुद्दीन बेग मोहम्मद खान सलीम। काफ़ी मिन्नतों के बाद शहजादे सलीम का जन्म हुआ था, इसीलिए अकबर ने इनके जन्म के बाद सात ज्योतिषियों से इनकी कुंडली बनवाई, यानी जन्म कुंडली बनवाई। यही नहीं, इस अकबर इनके जन्म से पहले सत्ताईस साल तक संतान के लिए तरसे थे, क्योंकि इनसे पहले इनके जो भी संतान जन्म लेती थी वो जिंदा नहीं बचती थी। अकबर चाहते थे शहजादे सलीम कम उम्र में ही साहित्य और अनेक विद्याओं में पारंगत हो जाएं। इसीलिए इन्होंने इनकी सैन्य अभियान, पढ़ाई लिखाई सारे की जिम्मेदारी अलग अलग लोगों को सौंपी। इनकी पढ़ाई लिखाई की जिम्मेदारी सौंपी अपने संरक्षक बैरम खान के बेटे अब्दुल रहीम खान खाना को, जिन्होंने इन्हें अरबी, फारसी, इतिहास, भूगोल, अंकगणित और विज्ञान की शिक्षा दी। हालांकि शहजादे सलीम और अकबर के संबंध उतने अच्छे नहीं थे, जिनका एक कारण सलीम का अनारकली से प्रेम भी बताया जाता है। इसी के लिए सलीम ने अकबर के खिलाफ षड्यंत्र रचा, विद्रोह भी किया, लेकिन आगे चलकर दोनों के संबंध सुधर गए और राजगद्दी इन्हीं को मिली। जब इन्हें राजगद्दी मिली तो ये काफ़ी रंगीन मिजाजी हो गए और अय्याशियों में डूब गए। इनके हरम में लगभग 300 औरतें थीं और इन्होंने 20 शादी की थी। सबसे पहला विवाह इन्होंने 16 साल की उम्र में भगवान दास की बेटी मानबाई से किया। जब उन्होंने इनके बेटे खुसरो मिर्जा को जन्म दिया तो सलीम ने उन्हें शाही बेगम की उपाधि दी। आगे चलकर 1586 ईस्वी में सलीम ने उदय सिंह की बेटी जगत गोसान से विवाह किया, जिनसे उन्हें दो बेटे और दो बेटियों की प्राप्ति हुई। उनका एक बटा बेचा बचा जिंदा, जिनका नाम था खुर्रम, वो आगे चलकर शाहजहां के नाम के गद्दी पे बैठा। 1611 ईस्वी में इन्होंने विवाह किया मिर्जा गयास बेग की बेटी और अली कुली बेग की विधवा पत्नी मेहरुनिसा से, जिन्हें उनके पति के मौत के बाद सलीमा बेगम, जो कि अकबर की विधवा थी, उनकी सेवा में लगा दिया गया था। जब सलीम ने उन्हें देखा तो उनकी खूबसूरती पर मोहित हो गए और 1611 ईस्वी में मेहरुनिसा से विवाह कर लिया, क्योंकि उनके पति अली कुली बेग की मृत्यु तो हो ही चुकी थी। उनसे विवाह करने के पश्चात इन्होंने उसे नूर महल और नूर जहां की उपाधि दी। शासन की सारी शक्तियां उनके हाथ में सौंप दी, क्योंकि वो एक साहसी महिला थी और इनके सारे प्रशासनिक कार्यों में हाथ बटाती थी और इन्हें उचित सलाह भी दिया करती थी। जब ये गद्दी पर बैठे 3 नवंबर 1605 ईस्वी को, तब इनकी उम्र 36 वर्ष थी। लेकिन अगले ही साल 1606 ईस्वी में इनके बेटे खुसरो ने इनके खिलाफ बगावत कर दी राजगद्दी के लिए और उन दोनों के बीच जालंधर में युद्ध भी हुआ। अतः उन्हें कैद करके जेल में डाल दिया गया। यानी सलीम ने अपने बेटे को हराकर कैद करके जेल में डाल दिया और उसकी आंखें भी फोड़ दी। कुछ समय बाद खुसरो की मृत्यु हो गई। जब सलीम को ये पता चला कि उनकी मदद सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने की है, तो जहांगीर ने अर्जुन देव को भी मरवा डाला। इस तरह वो एक बर्बर राजा थे, लेकिन अपने साम्राज्य का विस्तार भी वो करना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने मेवाड़ के राजा अमर सिंह के खिलाफ सबसे पहला उन्होंने राजगद्दी के लिए, अपने साम्राज्य का विस्तार के लिए उनके खिलाफ सबसे पहले उन्होंने चढ़ाई कर दी उनके राज्य पे, लेकिन वो हतोत्साहित हो गए और उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया 1615 ईस्वी में। इसके बाद ये न्याय के काफ़ी देवता अपने आप को समझने लगे और लोगों को समझे कि नहीं, मैं अपने प्रशासन की न्याय व्यवस्था में सुधार करूंगा। इसके लिए सबसे पहले उन्होंने नाक, कान और हाथ काटने की सजा को बंद करवा दी। लोगों की फरियाद को खुद सुनने लगे और उसका समाधान करने लगे। उन्होंने यहाँ तक कि आगरा में शाहबुर्ज किला में यमुना नदी के किनारे पत्थर के खंभे पर SONE KI जंजीर बनवाई, जिसमें कि साठ घंटियां लटकी हुई थी। इसे न्याय की जंजीर के नाम से जाना जाता था। कोई भी फरियादी इस घंटी को बजा करके न्याय की गुहार लगा सकता था। इन्होंने अपने साम्राज्य में बिक रहे शराब को बंद किया, धारदार हथियार की जो बिक्री होती थी उसे भी बंद किया और अनेक सुधारात्मक कार्य भी किए। सर टॉमस रो, जो कि एक अंग्रेज अधिकारी था, भारत के व्यापार पे एकाधिकार करने के लिए वो भारत आया था इन्हीं के शासनकाल में। इसके अलावा इनके काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। इन्हें पेंटिंग्स को अपने कमरे में और, और राज दरबार में रखने का बड़ा ही शौक था। मंसूर, बिशन दास और मनोहर जैसे प्रमुख चित्रकार इन्हीं के दरबार में थे। इन्होंने अपने शासनकाल में अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी भी लिखनी शुरू की थी, जिसे आगे चलकर मोतबिंद खान ने पूरा किया। तो दोस्तों, ये थे इतिहास के एक प्रसिद्ध चरित्र सलीम उर्फ jahangir ki jivani। इनकी जीवनी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।